चुनाव के नतीजी आर्पी भारत दिसाद आर्पी भारत केवल खबरें और कुछ नहीं नमश्कार मैंगो अंचली आर्पी भारत मैं आपका स्वागत करती हूँ तो चलिए शुड़ात करते हैं आज की इसी खास खबर से मजफर पुल बलुराज विधान सवाचेतर से नंद कुमार राय को टिकट मिलने से उनके बतीजा राकेश कुमार राय अब निर्दलिय प्रत्याशी के रूप में चुनाव मैदान में उतरे हैं मालूम हो कि पूर विधायक स्वर्गिय शशी कुमार राय के पुत्र रखें कत्या थाना च्छेतर के हरदी पुल पर सेंक्डों कारेकरताओने नंद कुमार राय के स्वागत में रखें तो वहीं दूसरी तरफ राकेश कुमार राय के स्वागत में कारेकरता रखें एनपी से बातचीत में नंद कुमार ने कहा कि हमारे घर का मामला के समझा कर मामला समापत किया जाएगा वहीं भतीज राकेश राय ने कहा कि अब समझने का वक्त नहीं है मैं निर्दलिय चुनाव लड़ूंगा बरुराज की जनता मेरे साथ है और मैं उनसे अपना हक मांग रहा हूँ राज़त पर आरोप लगाते हुए उन्होंने कहा कि चार करोड दे कर टिकेट ली गई है आज से मैं राश्ट्रिय जनता दल का पूर जोर विरोध करूँगा बरुराज की जनता का प्यार चाहिए मजफरपुर से नविन कुमार ओजा की रिपोर्ट गलत कामुन नहीं करें पार अएप इस जनता हो अएप आप इस पार रहे हैं आप कितनी कि सौधेबाजी हुई है सौधेबाजी क्या हूई है यह सारे लोग जानते हैं यह मीटिया के साने बोने के हमको जरूत नहीं हमको पूर्वा बिधाक नहीं चाहिए जनता के बिच हम जनता के लिए हैं और जनता के सिवा के लिए हम हैं और यहां जो भी समस्या है उसे समध हम हम तो हम तो हम तो हम तो आगे हैं निजली लर्माइ के लिए इसका मतला मौचल आपको चुके हैं है दम दम लरेंगे निजली है